तो चलिए आज आधुनिक बिहार के टॉपिक को हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं। सबसे पहले बंगाल के नवाब और बिहार के बारे में देखेंगे और अठारह के क्रांति को पूरा कवर करेंगे, ठीक है। तो टिल 1857 तक आज की क्लास रहेगी क्योंकि लंबा है, आधुनिक हमारा काफी लंबा चलेगा। आई थिंक ये समाप्त हो जाएगा तीन पेज में ही, ठीक है। बाकी जो हम इसका दूसरा पीडीएफ को खोलेंगे तो उसमें Part 2 में जो प्रश्न आएंगे उसको हम लोग देखेंगे। तो नवाब अलीवर्दी खान बिहार में कार्यकाल कब से कब तक था? कब से कब तक रहा बिहार में कार्यकाल?
सत्रह सौ पैंतीस से सत्रह चालीस।
चालीस। चालीस के बाद तो बंगाल का नवाब बन गया, ठीक है। युद्ध होता है, कौन सा युद्ध होता है जिसमें क्या करता है, सरफराज खान को पराजित करता है, बंगाल पर अधिकार कर लेता है। युद्ध का नाम?
गिरमिटिया।
मीरा मीरा
हाँ, गिरमिटिया। कौन बोला है गिरमिटिया? वो मजदूर होता था गिरमिटिया, युद्ध नहीं है वो, ठीक है। गिरमिटिया जो होते हैं ना, मजदूर होते थे, ठीक है। युद्ध का नाम है गिरिया। क्या नाम है इसका? गिरिया का युद्ध। कब हुआ था गिरिया का युद्ध?
सत्रह सौ
1740 में, ठीक है। एक तरफ अलीवर्दी खान और दूसरी तरफ कौन थे? सरफराज खान।
सरफराज।
क्या था? सरफराज खान, ठीक है, ध्यान में रखना। अलीवर्दी खान ने बंगाल की गद्दी पे कब अधिकार कर लिया था, क्या बताओगे? जस्ट अभी चर्चा किया, 1740 में।
सत्रह सौ छियानवे।
कल के क्लास में, परसों के क्लास में हुई थी। बंगाल के नवाबों में किसने राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर स्थापित की?
मीर कासिम।
मीर
ठीक है, मीर कासिम ने मुंगेर में क्या चीज का
कासिम।
कासिम।
कारखाना लगा? बिस्किट का, चाय का या फिर बंदूक का? किसका कारखाना लगाया?
बंदूक।
बंदूक का बंदूक का।
बंदूक का कारखाना, ठीक है। अभी भी मुंगेर जो है ना, वहां पे बंदूक वगैरह खूब मिलता है, ठीक है। 1748 में बिहार के किस उपनवाब की हत्या हो जाती है? ठीक है, तो किसका? हैबत जंग की हत्या हो जाती है, ठीक है। बिहार का क्या था? उपनवाब था, ठीक है। 1748 में, 1749 में अलीवर्दी खान ने, ठीक है, रानी सराय के युद्ध में किसे पराजित किया? तो रानी सराय के युद्ध में अफगानों को पराजित करते। किसे करते हैं? अफगानों को पराजित करते। किस युद्ध में? रानी सराय के युद्ध में।
रामेश्वर।
निम्ना निम्नांकित में से कौन सा बिहार का प्रथम नायब नाजिम था? तो क्या बताएंगे? राजा रामनारायण।
राम नारायण।
ब्रिटिश के द्वारा बनाए गए थे, काफी महत्वपूर्ण नाम है राजा रामनारायण, बिहार के प्रथम नायब नाजिम थे, ठीक है। 1733 में मुहम्मद शाह, मुगल सम्राट मुहम्मद शाह ने किसे बिहार की सूबेदारी प्रदान कर दी? किसे दी? सुजाउद्दीन को, ठीक है। और सुजाउद्दीन के अधीन कौन काम करता था? क्या नाम था सुजाउद्दीन के अधीन काम करने वाला? तो सुजाउद्दीन के अधीन कौन था?
अलीवर्दी।
अलीवर्दी खान थे, ठीक है। सुजाउद्दीन का उत्तराधिकारी कौन था? सुजाउद्दीन का उत्तराधिकारी सरफराज खान, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है।
सरफराज।
तो ये मोहम्मद शाह, जिसको हम लोग बोलते हैं रंगीला बादशाह, काफी रंगीला आदमी था, गाने वगैरह इनको बहुत अधिक पसंद थे, तो इसने सुजाउद्दीन को क्या किया? बिहार का सूबेदारी प्रदान की, ठीक है। अलीवर्दी खान ने बिहार में अफगानों को किस युद्ध में पराजित किया? तो जस्ट अभी हुआ था ना, ठीक है, उसका नाम था ना रानी, रानी सराय का युद्ध कहते हैं, ठीक है, इसको पटना के पास में ही था, तो पटना इसमें ऑप्शन नहीं है, तो पटना का युद्ध भी आप इसको कर सकते हो, ठीक है।
रानी सराय।
बिहार में कहा अलीवर्दी खान ने मराठों को पराजित किया, तो कहाँ पे? फतुहा के पास में, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है, फतुहा के पास में। ये मेरे को डाउट लग रहा है क्या इसमें, यहाँ पे मराठा होना चाहिए आई थिंक, पटना फतुहा, एक बार देखना इसमें, एक बार चेक करना आप लोग, ठीक है। फतुहा पटना के पास ने मराठों को पराजित किया था, अफगान लिखा हुआ। रानी सराय चेक कीजिएगा कहाँ पे है, रानी सराय कहाँ पे है, चेक करना आप लोग रानी सराय, या फिर रानी सराय का युद्ध जरा चेक करना है, यहाँ पे मराठा होना चाहिए, एक बार चेक करके जरा आप कंफर्म करके बताओ मुझे, ठीक है।
मराठा
तो बिहार में किस उपनवाब की, उपनवाब को अफगानों ने हत्या कर दी थी, ध्यान रखना, हैबत जंग पढ़ा अभी हमने, ठीक है। अली गौहर का बिहार अभियान, अली गौहर का पहले मूल नाम क्या था, अली गौहर को क्या बोलते थे, एक और नाम से जानते थे,
शाह आलम
द्वितीय।
ठीक है, आ, आ, हाँ बिल्कुल ठीक है, इसको क्या बोलते थे, शाह आलम द्वितीय कहते हैं, ठीक है।
काल
तो अली गौहर का बिहार अभियान किस वर्ष समाप्त हुआ, तो 1759 में। अली गौहर का राज्याभिषेक कहाँ पे हुआ था,
पटना में।
पटना में।
पटना में अंग्रेज के
पटना में हुआ था, ठीक है।
अंग्रेज के फैक्ट्री।
अलवर, हाँ अलीवर्दी खान को, हाँ शाह आलम द्वितीय जो था पहला शासक जो था जो कि अंग्रेजों के संरक्षण को स्वीकार भी किया था, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। आप हमें ये बताओ, क्या बताओगे, अलीवर्दी खान किस वर्ष बिहार का डिप्टी गवर्नर बनाया गया था, तो कब बनाया गया था, तो 1730, हाँ बिल्कुल 1733 में,
सत्रह सौ
थर्टी फोर।
थर्टी थ्री।
ठीक है। पलासी का युद्ध के समय बिहार का गवर्नर कौन था, सत्रह सौ सत्तावन में कौन हो सकता है, ठीक है, तो बिल्कुल ठीक है, बिहार की बात हो रहा है, ठीक, कंपनी का नहीं पूछ रहा है, ठीक है।
आयर
तो उस समय बिहार जो था आयरकुट के अधीन में था, ठीक है। बिहार में यूरोपीय कंपनियों का आगमन होता है, तो बताना बिहार में डेन व्यापारियों ने अपनी व्यापारिक कोठी कहाँ पर स्थापित की थी, नेपाली कोठी बताया था डेनिश वाला कहाँ पे था, नेपाली कोठी में, ठीक है।
पटना।
हाँ।
नेपाल
कौन था, नेपाली कोठी कहाँ पे था, पटना में था, ठीक है। वहां पे डेनिश ने अपने क्या किया था, व्यापारिक कोठी स्थापित की थी। बिहार के पटना में माल गोदाम की स्थापना फ्रांसीसियों ने कब की थी, क्या बताएंगे, 1734। आप हमें ये बताओ बिहार में ब्रिटिश कंपनी कब आई थी, ब्रिटिश कंपनी ने बिहार में अपने कारखाने कब स्थापित किया था, ब्रिटिश कंपनी
सोलह सौ बीस में सर असफल हुआ।
सोलह या
में।
इक्यावन।
जो सफल रहा था कौन रहा, सफल वाला
सोलह सौ सोलह में।
सोलह सौ इक्यावन बोला सर।
सोलह सौ इक्यावन वाला जो था सफल रहा था, 1620 वाला
असफल रहा।
असफल था।
असफल हो गया था, ठीक है। बिहार में यूरोपीय कंपनियों का व्यापारिक सामग्री प्राप्त करती थी, क्या क्या लेते थे बिहार से, सोरा, वस्त्र, अनाज सारे कुछ लेकर आते थे। ये यूरोपीय कंपनी जो थे, असली पुर्तगाली जो थे, बिहार में कहाँ से आता था, कैसे आता था, बिहार में प्रवेश कैसे करता था,
कलकत्ता से हुगली नदी।
हाँ गंगा नदी नहीं, हुगली नदी से होते हुए आता था, ठीक है।
हुगली से पटना।
हुगली नदी के होते हुए मतलब कहाँ आता था, तो ये पटना आता था, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है।
हम्म।
सर
हम्म।
सर वो रानी सराय के बारे में अभी देखा मैंने सर वो वो बंगाल के नवाब थे और अफग, अफगान और मराठा एक होकर
हम्म। हम्म। हम्म।
मराठा।
एक किए थे सर जो लड़ाई किए एक थे।
हाँ हाँ, अफ- अफगान और मराठा आ, इसके साथ अलाउद्दीन खान के साथ लड़ रहा था ना, यही हाँ।
हाँ और,
हाँ सर बि- बिहार के जो
वही वही।
और।
अफगान थे ना सर वो लोग और मराठा मिल के लड़े।
हम्म हम्म हम्म, इसीलिए मैं कंफ्यूज हो गया ऐसे दोनों, मुझे मराठा याद आ रहा था, फिर यहाँ पे अफगान भी था, तो दोनों उसमें था नहीं यार, एक तरफ मतलब बंगाल के नवाब के साथ लड़ रहे थे, ठीक है, हाँ ठीक है। अब फतुआ वाला जो था स्पेशली मराठा से संबंधित है, हाँ इसको याद रखना आप लोग। अंग्रेजों की बिहार के साथ व्यापार में कुछ आयात सामग्री थी, तो क्या करते थे? तो अंग्रेजों की व्यापार के साथ बिहार में मुख्य आयात सामग्री थी, तो अनाज, शोरा और अफीम, ठीक है, ध्यान में रखना। अफीम का सेंटर जो था बिहार ही था। किस अंग्रेज यात्री ने बिहार में सोलह सौ सत्तर इकहत्तर में भीषण अकाल की चर्चा की है? बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या नाम है? जॉन मार्शल ने अकाल के बारे में चर्चा की है, ठीक है। अंग्रेज यात्री पीटर मुंडी, पीटर मुंडी जिस समय आया बिहार, उस समय मुगल शासक कौन था? तो पीटर मुंडी किसके शासनकाल में आते हैं?
अच्छा।
तो शाहजहां, ठीक है, ध्यान में रखना है, शाहजहां। बताना है आपको यूरोपीय कंपनियों द्वारा बिहार में स्थापित फैक्ट्रियों मुख्यतः थी, ठीक, क्या करते थे यहाँ पर, ठीक है, भंडारण केंद्र था, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है, व्यापारिक केंद्र था, प्रशासनिक केंद्र था। देखिए कोई भी कंपनी कहीं पर भी रखेंगे ना, ब्रिटिश कंपनी की बात कर रहा हूं, उत्पादन का केंद्र होता नहीं था, ठीक है। फैक्ट्री जो थी ना, उत्पादन का केंद्र नहीं होता था, ठीक है। फैक्ट्री क्या थी? तो फैक्ट्री जो था से एक तरह का चार दीवारी होता था। अभी जो मैन्युफैक्चरिंग हब जो देखते हैं ना फैक्ट्री का मतलब वो नहीं था, ठीक है। ये बड़ा बड़ा चार दीवारी होता था, पंद्रह पंद्रह फीट बीस बीस फुट की मतलब बड़ी बड़ी दीवार होती थी, ठीक है। एक गेट होता था। यहाँ पे क्या करते थे, विभिन्न जगहों से मतलब क्या होते थे ना, विभिन्न जगहों से मतलब विभिन्न सामान को खरीद के लाते थे, यहाँ पे क्या करते थे, स्टोर करते थे, ठीक है। अब स्टोर करने के क्रम में क्या होता ना, गोदाम, जस्ट लाइक गोदाम क्या होता है, इन पे कभी कभी ना आक्रमण हो जाता था, इसीलिए इनको ना फोर्टिफाइड किया, किला बनाया और यहाँ पे इसकी सुरक्षा के लिए सैनिक रखना शुरू कर दिया, ठीक है।
गोदाम थे।
और जब यह फैक्ट्री में पूरा सामान जब फुल हो जाता था तब क्या होता था, जहाज आती थी और उतना सामान जो पूरी तरीके से जहाज में आ सके तो उसके बाद क्या क्या लोडिंग करवाया जाता था। मतलब दो महीना तीन महीना सभी जगह से सामान को क्या करते थे, एक जगह जमा करते थे, उसके बाद जहाज में लोडिंग होता था, वो जहाज को इंग्लैंड या फिर कहीं भेजना है उनको भेज दिया करता था। तो ये शुरुआती नीति थी। बाद में इन्होंने बोला, इन्होंने सैनिक रखना शुरू कर दिया, तो जो लोकल जो थे उन्होंने पूछा लोकल किंग ने, ये तुम क्या कर रहे हो? तो बोला नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है, एक्चुअली में हम लोग जो सामान जो यहाँ पे रखते हैं ना, बाहर के लोग आते हैं इसको लूट के ले जाते हैं, तो सुरक्षा के लिए हम लोग सैनिक बढ़ा रहे हैं, ठीक है। धीरे धीरे वो ज्यादा सैनिक रखने लगे और बाद में जो कि जिनका नारा था ब्रिटिश का ओनली ट्रेड नथिंग एल्स, जो कि बाद में क्या हुआ, ट्रेड के साथ उन्होंने पॉलिटिकल चीजों में भी उन्होंने लैंड को भी मतलब क्या करना शुरू कर दिया, वो करना क्या बोलते हैं उसको, हड़पना वगैरह जो भी कहिए, वो शुरू कर दिया, ठीक है।
क्वाई।
हाँ, एक्वायर करना शुरू कर दिया, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है।
अंग्रेजों में पटना ने अंग्रेजों ने पटना में अपनी पहली फैक्ट्री किस मुगल शासक के मुगल शासन के दौरान स्थापित की थी, ठीक है? तो पहली तो आप बात करोगे तो शाहजहां के काल में, क्योंकि 1620 में स्थापित, सॉरी 1620 में स्थापित, लेकिन बाद में जाकर सोलह सौ इक्यावन वाला जो था इनका था।
हाँ
सोलह सौ इक्यावन किसका पीरियड होगा? सोलह सौ इक्यावन किसका पीरियड होगा? शाहजहां का होगा, क्योंकि
हाँ
शाहजहाँ का
औरंगजेब सत्रह सौ, औरंगजेब जो था
शाहजहां
संतावन से
हाँ
सत्रह सौ सात तक था, ठीक है?
सोलह सौ अंठावन
इसमें से एक उनचास वर्ष घटाना,
शाहजहाँ का होगा सर।
हाँ ठीक है, सोलह सौ अंठावन, सोलह सौ अंठावन में औरंगजेब जो था वो शासक बनता है, ठीक है। एक्चुअली में जब औरंगजेब का शासनकाल उनचास वर्षों का था तो मुझे पता सत्रह सौ सात मैंने उसे निकाल लिया, ठीक है। तो सोलह सौ अंठावन में बना था ये औरंगजेब। बिहार के क्षेत्र में सर्वप्रथम कौन आया? तो बिहार के क्षेत्र में सबसे पहले पुर्तगाली आए। हाँ, पुर्तगाली ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित, पुर्तगाली ने अपनी पहली फैक्ट्री कब स्थापित की थी? नहीं नहीं सॉरी, सबसे पहले बिहार में फैक्ट्री किसने स्थापित की थी? सो मैं क्वेश्चन पूछ रहा था।
डच
डचों ने।
अंग्रेज लेकिन फेल हो गया था।
सोलह सौ
हाँ अंग्रेज वाला फेल हो गया, डच वाला कब था? सोलह सौ
डच वाला सोलह बत्तीस।
बत्तीस में था सर।
सोलह सौ बत्तीस में था, ठीक है।
सोलह सौ बत्तीस
हाँ, डच को हॉलैंड भी बोलेंगे, नीदरलैंड भी बोलेंगे, ठीक है। क्या बोलेंगे? तो नीदरलैंड भी बोलेंगे, ध्यान में इसको रखना। हॉलैंड भी बोलते हैं, नीदरलैंड भी बोलते हैं, डच भी बोलते हैं, ठीक है। अंग्रेजों ने सोलह सौ बीस में बिहार में सर्वप्रथम कहाँ अपनी व्यापारिक फैक्ट्रियां स्थापित करने का प्रयास किया था? ठीक है, आलमगंज में था, ठीक है। लेकिन उनको सफलता कहाँ पे मिली? कब मिली सफलता? तो
सोलह सौ
सोलह सौ
1651 में मिली, ठीक है।
इक्यावन में
इक्यावन में गुलजार बाग में।
हाँ, इकतीस साल उनको लग रहे हैं। हाँ, ये कहाँ पे था? गुलजार बाग। वो गुलजार बाग में अभी भी क्या है, क्या है वहां पे?
सरकारी प्रिंटिंग प्रेस।
गवर्नमेंट, हाँ, सरकारी प्रिंटिंग प्रेस अभी भी है। वो जो ऑफिस जहाँ पे इसने स्थापित किया था ना, वो अभी भी वहां पे आप देखोगे तो पे सरकारी प्रिंटिंग प्रेस है, अभी भी वर्किंग है, ठीक है। और यहाँ पे जॉब चार्नो की बात करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। पटना फैक्ट्री का प्रधान रहा था, कब तक रहा था? सोलह सौ चौसठ में, ठीक है। ये व्यक्ति आगे चल के कहाँ जाता है? कोलकाता में जाता है। सोलह सौ अंठानवे में क्या करता है?
और कलकत्ता का संस्थापक भी था।
कोलकाता के तीन शहरों का मिला के कोलकाता को स्थापित कर, तीनों शहर का नाम क्या है? सूतानाटी,
का, काली ना
गोविंदपुर, ठीक है, और कालीकता, ठीक है। हाँ, तो ये पटना फैक्ट्री का भी मतलब क्या था, अधिकारी रह चुका था।
कोलिकता कलिकता।
बाद में सोलह सौ अंठानवे में कलकत्ता शहर के निर्माण में इसकी भूमिका थी। बिहार में डच, जिसको हॉलैंड या फिर नीदरलैंड भी कहते हैं, फैक्ट्री की स्थापना कब की गई थी? तो क्या बताओगे? कल पढ़ा दिया था ना, सोलह सौ बत्तीस में, ठीक है।
सोलह सौ बत्तीस
और डचों ने जो फैक्ट्री जो स्थापित की तो कहा था? पटना कॉलेज में आप जाओगे तो पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत जो है वहां पर स्थापित किया गया था, ठीक है। अब पटना कॉलेज का स्थापना कब? उन्नीस सौ सत्रह या फिर अठारह सौ तिरसठ? क्या होगा पटना कॉलेज की स्थापना?
अठारह सौ तिरसठ।
सत्रह।
ठीक है, अठारह सौ तिरसठ, ठीक है।
और अठारह सौ तिरसठ।
अगर पटना यूनिवर्सिटी अगर पूछूं, विश्वविद्यालय अगर
पटना यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ सत्रह।
उन्नीस सौ सत्रह।
पूछूं तो उन्नीस सौ सत्रह, ठीक है।
उन्नीस सौ सत्रह।
तो अठारह सौ तिरसठ उन्नीस सौ सत्तर दोनों अलग हैं। पटना सिटी में डेन लोगों ने अपनी फैक्ट्री कब स्थापित? डेनिश, तो डेनिश ने किया था सेवेंटी हंड्रेड सेवेंटी फोर में।
किस यात्री ने पटना को मुगल साम्राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर तथा उत्तर भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र बताया था? ट्रेवनियर ने बताया था, ठीक है। और ट्रेवनियर की बात करेंगे, एक फ्रांसीसी था, इसकी एक पुस्तक है, पुस्तक का नाम कौन बताएगा ट्रेवनियर का? प्राइज मिलेगा, अनाउंस अभी नहीं करेंगे कितना मिलेगा, लेकिन बताएगा। बताइए क्या नाम था पुस्तक का? ट्रेवनियर ने एक पुस्तक लिखी थी।
Sir option.
नहीं, ऑप्शन नहीं है। क्या मिलेगा? नहीं बता सकते कोई भी, बहुत बार मैंने इसका नाम है, travels in the Mughal empire, ठीक है। क्या नाम है ट्रेवनियर्स की पुस्तक का नाम? Travels in the Mughal empire, ठीक है।
Travels in Mughal Empire.
हाँ, travels in the Mughal empire नाम का पुस्तक है, ट्रेवनियर ने लिखा था, ध्यान में रखिएगा, महत्वपूर्ण पुस्तक है। मुगल साम्राज्य में जहां जहां पे जाता उसके सबसे ज्यादा चर्चा किया है, और उसी पुस्तक में इसने बोला था कि भाई साहब मुगल साम्राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर की बात करेंगे तो कौन है, तो ध्यान में रखना है कलकत्ता ये, ठीक है। तो सबसे बड़ा नगर कौन हो सकता है मुगल साम्राज्य का? हम्म, दिल्ली रहा होगा, आगरा हो सकता है, ठीक है, दिल्ली था।
दिल्ली।
हाँ, अगर सबसे बड़ा व्यापारिक शहर पूछेंगे ड्यूरिंग द मुगल पीरियड तो कौन होगा सबसे बड़ा व्यापारिक शहर, तो क्या बताओगे सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक शहर?
सूरत। हुगली।
सूरत। नहीं, सूरत, सूरत से सबसे अधिक आय आती थी, ठीक है। किस यात्री ने मुगल काल में पटना की जनसंख्या दो लाख बताया था? किसने? मैनरिक ने बताया था। किसने बताया था? मैनरिक ने बताया था, ठीक है। वर्तमान पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत डच फैक्ट्री थी। वर्तमान गुलजार बाग स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस क्या थी? तो अभी जस्ट हमने बात किया, क्या है ये? तो अंग्रेज फैक्ट्री थी, ठीक है।
अंग्रेज का था।
अंग्रेज
अब अंग्रेज और बिहार की बात करेंगे तो बिहार में अंग्रेजों का अधिकार की बात करेंगे तो किस युद्ध के बाद हो जाता है? ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
बक्सर के बाद।
दो तरह से प्रश्न पूछेंगे, प्लासी के युद्ध के बाद एक तरह से इनका अधिकार होता है, लेकिन मुहर की बात करेंगे तो इनको बिहार, बंगाल, उड़ीसा के दीवानी अधिकार कब प्राप्त होता है, तो क्या बताओगे?
और बक्सर।
दीवानी राइट्स कब मिलते हैं इनको? ठीक है, तो बक्सर के युद्ध के बाद सत्रह सौ पैंसठ में, ठीक है।
इलाहाबाद
तो प्लासी के युद्ध के बाद सत्रह सौ सत्तावन के उपरांत बिहार का उपनवाब बना था मीरन। मीरन किसका पुत्र था, तो क्या बताओगे? मीरन किसका पुत्र था?
मीर
मीर
मीरन किसका पुत्र था?
मीर जाफर
हाँ, तो मीरन की बात करेंगे तो मीर जाफर का पुत्र था, ठीक है।
जाफर।
और मीरन ने किसकी हत्या कर दी थी? किसकी हत्या कर दी थी?
सिराज
सिराजुद्दौला।
सिराजुद्दौला का।
सिराजुद्दौला के, ठीक है, हाँ, वेरी गुड। बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को अपनी राजधानी बनाया, तो क्या बताएंगे? तो मीर कासिम ने।
मीर कासिम।
मीर कासिम।
बिहार आने वाला पहला अंग्रेज अगर पूछेंगे तो राल्फ फिंच। राल्फ फिंच ने किसके शासनकाल में बिहार आया था, तो क्या बताएंगे? मुगल शासक का नाम बताइए, ठीक
अकबर।
अकबर।
है, अकबर के शासनकाल में बिहार आया था, ठीक है, वेरी गुड।
अकबर।
बिहार में ब्रिटिश सत्ता का सर्वप्रथम विरोध किसने किया? ठीक है, तो ध्यान रखें अली गौहर ने, ठीक है। तो अली गौहर की बात करें, इसका नाम था शाह आलम
शाह आलम द्वितीय।
शाह आलम द्वितीय।
सेकेंड था, ठीक है। और शाह आलम द्वितीय की बात करेंगे तो किस युद्ध में इन्वॉल्व था शाह आलम द्वितीय, तो क्या बताओगे?
बक्सर के युद्ध में।
ठीक है, बक्सर, ठीक है।
बक्सर सत्रह सौ चौसठ।
अली गौहर कब पटना पर घेरा डाला? ठीक है, ध्यान रखें पटना पर घेरा डालता है, लेकिन बुरी तरीके से बेचारा पराजित होता है और उसके बाद भाग के कहाँ जाता है?
सत्रह साठ।
जब हार के कहाँ भागता है?
सत्रह सौ साठ।
अवध।
अवध
अवध।
हाँ अवध जाता है, ठीक है, हाँ, बिल्कुल अवध जाता है, ठीक है। ईस्ट इंडिया का अवध भागता है और अवध में दो लोग पहले ही से बैठे हुए थे, कौन कौन थे? तो एक तो अवध का नवाब तो रहेगा, एक और कौन पहले से बैठा हुआ था?
बंगाल का नवाब है।
मीर कासिम था, ठीक है। उसके बाद जाके उसको भड़काता है ये, ठीक है। तो अली गौहर ही सबको भड़काता, प्लान किसका था? अली गौहर की था। वो लोग लड़ना नहीं चाहते थे, यही जाके सबको प्लान देता ऐसा ऐसे करेंगे, ठीक है, flop plan. East India company को बंगाल, बिहार में उड़ीसा में दीवानी का अधिकार किसने दिया? तो शाह आलम द्वितीय ने, जिसको क्या बोलते हैं?
आलम द्वितीय
तो अली गौहर के
अली
अली गौहर
नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अंग्रेजों का अधिकार कब मिला था? तो सत्रह सौ पैंसठ में मिला था, ठीक है।
पैंसठ में
मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर क्यों ले गया? क्योंकि भाई अंग्रेजों के हस्तक्षेप से मुक्त रहने के उद्देश्य से।
अंग्रेजों का
अंग्रेज इसको बहुत परेशान करते थे, रात में बेचारा सोया रहता था, भेज दिया किसी को साइन करवा के लाओ, ठीक है। अब ये नवाब नाम का था, उसको जाते थे तंग करते थे बहुत इसको, ठीक है, हमेशा वगैरह दस्तखत वगैरह के लिए बहुत इनको तंग किया करते थे। तो इसने मतलब राजधानी को उठा कर बहुत दूर ले गया। बिहार के लिए एक लगान परिषद यानी रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना का गठन कब किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, वीवीआई है, ठीक है, कभी भी पूछा जा सकता है।
सत्रह सत्तर।
और इसके अध्यक्ष ध्यान में रखें, जेम्स अलेक्जेंडर को रेवेन्यू काउंसिल का अध्यक्ष बनाया गया था, ठीक है।
अंडर।
जेम्स अलेक्जेंडर, इसको ध्यान में रखना है, काफी महत्वपूर्ण नाम है, इसको आप याद रखेंगे। धीरज नारायण को हटाकर सिताब राय को कंपनी का बिहार का दीवा नायब दीवान कब बनाया गया था? तो धीरज नारायण के बाद सिताब राय, ठीक है, तो ध्यान में रखना है, काफी महत्वपूर्ण नाम है, सत्रह सौ सड़सठ में। पटना में गोलघर का निर्माण क्यों किया गया था? तो अनाज के भंडारण के लिए कि दो दो बार अकाल जो था बिहार में पड़ चुका था, काफी अधिक नुकसान हुआ था, इसीलिए अनाज के भंडारण के लिए क्या बनाया गया? गोलघर। पटना में स्थित गोलघर का निर्माण किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ? ठीक है, तो ध्यान में रखना है। देखिए दो तरह से प्रश्न पूछा जाएगा। ये शुरुआत कब हुई थी गोलघर का निर्माण? सत्रह सौ चौरासी में, ठीक है, बनना
वारेन हेस्टिंग्स किया
और हेस्टिंग के वक्त में हुआ था।
शुरू हुआ था और सत्रह सौ छियासी में आई थिंक बन के शुरू समाप्त हो गया था।
कंप्लीट हुआ था।
करेक्ट करना आप, आई थिंक मैं गलत हूं तो सत्रह सौ छियासी में
सत्तर में शायद हुआ था सत्तर बहत्तर में।
देख लेना, सत्रह सौ छियासी में बन के कंप्लीट हुआ था, सत्रह सौ छियासी में बन के कंप्लीट हुआ था during the rule of Cornwallis, ठीक है। और शुरू हुआ था हेस्टिंग्स के शासनकाल में ही, एक बार आप लोग चेक कर लीजिए, ठीक है।
कौन वाली?
और ये निर्माण जो इसके जो वास्तुकार जो थे, ठीक है, इंजीनियर की बात करेंगे तो कंपनी का इंजीनियर था जिसका नाम था, क्या नाम था? जॉन गास्टियन, ठीक है। बिहार में अंग्रेजों द्वारा किए गए प्रशासनिक परिवर्तन के संबंध में क्या सही है? बिहार में फौजदारी प्रशासन को सत्रह सौ नब्बे तक अपने नियंत्रण में ले लिया गया। 1866 में सारण जिला के दो भागों में बांटा गया, एक सारण था तो दूसरा चंपारण था। 1875 में आप ध्यान में रखो तिरहुत को मुजफ्फरपुर दरभंगा की दो इकाइयों में विभाजित किया गया, तो सारे ही सही है, ठीक है। क्या क्या है? तो बिहार में ब्रिटिश के द्वारा कुछ प्रशासनिक एडमिनिस्ट्रेशनल चेंज किए गए, तो बिहार में फौजदारी प्रशासन को 1790 तक अपने नियंत्रण में ले लिया गया। अठारह सौ छियासठ में सारण जिला को दो भागों में बांट दिया गया, ध्यान में रखना है कौन सा, एक दूसरा बना सारण, और पहला चंपारण, ठीक है। तो चंपारण भी पहले सारण का हिस्सा हुआ करता था, बाद में जाके चंपारण, अभी भी आप देखोगे तो चंपारण का भी दो हिस्सा हो गया, पूर्वी और पश्चिमी हो गया, ठीक है। तिरहुत को मुजफ्फरपुर दरभंगा में बांट दिया गया, ठीक है, ध्यान में रखना है। तो इसका आंसर क्या है? डी। पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट की बात करेंगे, उसका नाम क्या है? चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट, ठीक है। ये पटना में पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट थे जिसका नाम क्या है? तो चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट, ठीक है। बिहार में सोने के व्यापार का एक अधिकार अंग्रेजों ने किससे प्रदान किया था? मीर जाफर से लिया था। किससे लिया था? मीर जाफर से लिया था, ठीक है। सोरा काफी प्रसिद्ध था, सोरा की वजह से कौन सा विद्रोह हुआ? तो विद्रोह का नाम क्या है? तो नोनिया
नोनिया।
नोनिया विद्रोह नोनिया विद्रोह।
विद्रोह, ठीक है। बिहार के क्षेत्र में संतावन अंठावन के बाद मीर जाफर एवं अंग्रेजों का विरोध आरंभ किया। किसने किया? तो ध्यान रखेंगे, तो राजा रामनारायण ने भी किया, पहलवान सिंह ने भी किया, कामगार खान एवं सुंदर सिंह ने भी किया, ठीक है, सबने किया, ठीक है, ध्यान में रखना। बिल्कुल, कामगार खान नरहट के जमींदार थे, पहलवान सिंह भोजपुर तथा राज सुंदर सिंह टिकारी के जमींदार थे। मीर कासिम ने कहा बंदूक एवं तोपों की कारखाना स्थापित की, तो कहाँ पे किया था? तो मुंगेर में किया था, ठीक है, कहाँ पे किया था? तो मुंगेर में किया था, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब जो है सो हम लोग देखेंगे थोड़ा सा और भी प्रश्न को, और प्रश्न जो है हमारा बक्सर का युद्ध कब हुआ, स्मॉल डेट के साथ बताएंगे। कौन सी तूफानी तारीख थी जब बक्सर का युद्ध हुआ, तो क्या बताएंगे?
बाईस अक्टूबर सत्रह सौ
1764।
बाईस
और तारीख की बात
चौसठ।
जून।
करेंगे 22 अक्टूबर, ठीक है। प्लासी का स्मॉल डेट क्या है?
बाईस अक्टूबर।
प्लासी का स्मॉल डेट क्या है?
तेईस जून।
जून।
ठीक है, तो प्लासी का, हाँ बिल्कुल ठीक है, तो 23 जून जो है इसका स्मॉल डेट है, और बक्सर का
तेईस जून।
सत्रह सौ संतावन।
स्मॉल डेट है 22 अक्टूबर, ठीक है। बक्सर बिहार के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो बक्सर में कौन था? हेक्टर मुनरो था, ठीक है।
हेक्टर मुनरो।
और संयुक्त सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था?
मुनरो।
संयुक्त सेना, ठीक है, तीन गो थी ना भाई, तीन गो,
शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय।
शाह आलम द्वितीय।
शाह आलम द्वितीय, ठीक है। और संयुक्त सेना में कौन कौन लोग थे? तो मीर कासिम बंगाल के नवाब उस समय नहीं थे, लेकिन बंगाल के भूतपूर्व नवाब सिराजुद्दौला जो था, सुजाउद्दौला, सिराजुद्दौला नहीं सुजाउद्दौला है, ध्यान में रखेंगे, अवध हो जाएगा। शाह आलम सेकंड की बात करेंगे तो उस समय मुगल शासक थे, ठीक है, ध्यान में रखना। संयुक्त सेना का बीच में लड़ाई होती है और हेक्टर मुनरो अकेले सबको पराजित कर देता है। जीत किसकी हुई? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की इस युद्ध में जीत होती है, ठीक है। सत्रह सौ इक्यासी में बिहार के पटना के आसपास के क्षेत्र में ब्रिटिश विद्रोही संघर्ष में भाग किसने लिया? तो इकबाल अली खान ने लिया था, नारायण सिंह ने भी भाग लिया था। तो सत्रह सौ इक्यासी में बिहार के पटना के आसपास के क्षेत्रों में हुए ब्रिटिश विद्रोह का संघर्ष में भाग किसने लिया था? ध्यान में रखेंगे, इकबाल खान और नारायण सिंह। और इस समय जो ब्रिटिश गवर्नर कौन था? तो हेस्टिंग्स था, ठीक है। बताना पटना नगर पे 24 जून सत्रह सौ तिरसठ को किसने अधिकार कर लिया? ठीक है, तो एलिस ने अधिकार कर लिया था। किसने किया था? तो एलिस ने अधिकार कर लिया था।
इंग्लिश।
निम्नलिखित में से किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? क्या नाम था? सीताब राय, राजा सीताब राय, ठीक है।
सत्रह सौ तिरसठ में पटना स्थित अंग्रेजों की फैक्ट्री पर अधिकार किसने किया? ठीक है, तो मीर कासिम ने अधिकार किया था, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोगों की मतलब क्या की थी, कुछ अधिकारियों की हत्या करवा दी गई थी, ठीक है।
क्या कर दिया
ब्रिटेन, हाँ बिल्कुल, इसको पटना नरसंहार के नाम से जानते हैं, पटना मास्केयर, ठीक है।
मैसेकर करता
हाँ मास्कर कहते हैं, पटना मास्कर के नाम से जानते हैं। मीर कासिम ने क्या किया था, फ्रांसीसियों के मदद से कुछ ब्रिटिश अधिकारी को हत्या करवा दी थी, ठीक है। एक लाइन में खड़ा होकर गोली मरवा दिया था, ठीक है। ब्रिटेन में राजा ने सत्रह सौ पैंसठ में एक फरमान द्वारा,
ओपियम का वो था ना उसमें ओपियम एजेंट था उसको मरवाया
हम्म। बिल्कुल ठीक है, एक लोग नहीं थे, चालीस पचास लोग थे, ठीक है। पटना में कुछ बना हुआ भी इसके लिए, इसको पटना मास्कर के नाम से जानते हैं, चालीस पचास लोग थे। ब्रिटेन के राजा ने सत्रह सौ पैंसठ में एक फरमान द्वारा बंगाल, बिहार में उड़ीसा की दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को कितने रुपए में दे दी? कितने रुपए में दे दिया? छब्बीस लाख रुपए, ठीक है।
छब्बीस लाख।
कितने रुपए थे? मात्र छब्बीस लाख रुपए में दे दिया, ठीक है। अंग्रेजों को, हाँ वार्षिक, बिल्कुल ठीक है।
वार्षिक पेंशन।
अंग्रेजों को सत्रह सौ पैंसठ में बिहार, बंगाल और उड़ीसा को दीवानी उपलब्ध कराने में महत्वपूर्ण योगदान किसका था? ठीक है, तो इनका नाम ध्यान में रखिएगा, पूछ सकता है, नवाब मुनीरुद्दौला का, ठीक है, ध्यान रखें, नवाब मुनीरुद्दौला का प्रमुख हाथ था, ठीक है। शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की, कितने तारीख को? बारह अगस्त को। दो संधि होती है ना, एक बारह अगस्त और दूसरा कब होता है?
बारह
दूसरा कब होता है?
सोलह
सोलह अगस्त।
सोलह।
तो पह, पहला बारह अगस्त में जो था शाह आलम द्वितीय के साथ था, सोलह अगस्त वाला किसके साथ था?
सोलह।
अवध के नवाब के साथ था, ठीक है। तो दो संधि होती है इलाहाबाद में, एक बारह अगस्त वाली तो वो होता है मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के साथ, और दूसरी संधि की बात करेंगे सोलह अगस्त को होता है, जो कि किसके साथ होता है, तो क्या बताओगे आप?
शुजाउद्दौला।
हाँ, शुजाउद्दौला के अवध, अवध सॉरी नवाब ऑफ अवध। सत्रह सौ सत्तर में बिहार में प्रांतीय परिषद की नियुक्ति की गई, किसके अधीन? ठीक है, एक बना था ना वो, क्या बोलते हैं, रेवेन्यू काउंसिल बना था ना, किसके अधीन था वो रेवेन्यू काउंसिल?
अलेक्जेंडर।
ठीक है, हम्म, जेम्स अलेक्जेंडर, ठीक है। बिहार में धीरज नारायण सिताब राय और सैमुअल मिडल्टन का तीन सदस्यीय परिषद कब बना था, क्या बताओगे? तो सेवेंटी हंड्रेड सिक्सटी सिक्स में। सत्रह सौ इकसठ में बिहार का उप प्रांतपति बनाया गया था, किसे बनाया गया था? राज बल्लभ को बनाया गया था। किसे बनाया गया था? राज बल्लभ को। सत्रह सौ सड़सठ में ईस्ट इंडिया कंपनी के राजा राम नारायण को हटाकर किसे बिहार का नव दीवान बनाया गया? ठीक है, तो राजा सिताब राय को बनाया गया। बिहार में एक कब एक लगान परिषद, रेवेन्यू काउंसिल जो कहते हैं, कब मतलब रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना के नाम से भी जाना जाता है, ये कब बनाई गई थी?
सत्रह सौ उनचास।
तो सेवेंटी हंड्रेड सेवेंटी में।
जेम्स अलेक्जेंडर के।
बिहार में अकाल के हाँ बिहार में अलग बिहार में अकाल के जांच के हेतु राजस्व कर्मी राजस्व कर्मियों को पता लगाने तथा राजस्व कमियों को पता लगाने तथा नया बंदोबस्त के लिए कंपनी ने किसे बिहार भेजा था? तो जॉन शोर को बिहार भेजा था, ठीक है, ध्यान में किसे? जॉन शोर ने एक राजस्व पद्धति शुरुआत की थी। राजस्व पद्धति का नाम क्या है?
स्थायी बंदोबस्त।
हाँ ठीक है, अस्थाई बंदोबस्त के प्रणेता जो थे यही थे, इन्हीं का था, लेकिन उसको लागू किसने किया अस्थाई बंदोबस्त को? तो किसने लागू किया?
कॉर्नवालिस ने।
कॉर्नवालिस ने, ठीक है। लेकिन उसका जो प्रेरणा जो थी, उनका जो प्रारूप जो था, ड्राफ्ट जो था, किसने तैयार की थी? तो सर जॉन शोर ने ही तैयार की थी, ठीक है। अभी जो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में हम लोग पहुंचे नहीं, लेकिन मैं करवाऊंगा, दो मिनट का पॉज लूंगा, उसके बाद मैं करवाऊंगा, ठीक है।